मुझे कल रात जो कुछ भी यहां हुआ है उसकी पूरी जानकारी मिली है। एक कार्यकर्ता को मैं सामने देख रहा हूं जिसके मुंह पर पट्टियां लगी हुई हैं, उसके नाक को इंजरी कर दी गई है, लेकिन हिम्मत इसको कहते हैं कि वो आकर के यहां खड़ा हो गया है। मैं पश्चिम बंगाल के एक एक बीजेपी के कार्यकर्ता को कहना चाहता हूं कि आपकी ये तपस्या, आपका ये जोश, आपका ये बलिदान कभी बेकार नहीं जाएगा। कुछ समय लगेगा। दिया जब बूझने लगता है तो जरा आखिर आखिर में थोड़ा ज्यादा जोर लगा देता है। मैं कभी दिल्ली में बैठ करके सोच रहा था कि दीदी खुद साम्यवादियों के शासन में इतनी परेशान रही, खुद ने परेशानियां झेली हैं, लोकतंत्र का गला घोंटने का तौर तरीके क्या होते हैं उससे वो खुद गुजरी है। तो मैं सोच रहा था कि वो उस रास्ते पर कभी नहीं जाएगी। और मुझे आश्चर्य होता था कि वो ऐसा क्यों हो रहा है बंगाल में, लेकिन अब मुझे पता चल रहा है ये आपका प्यार है जिन्होंने उनकी नींद हराम करके रखी हुई है। ये आपका उत्साह है, आपका उमंग है, और उसीलिए उनको लगता है कि वो भी वो साम्यवादियों के तौर तरीके अनुसार लोकतंत्र का गला घोंट करके, निर्दोष नागरिकों को परेशान करके, कार्यक्रम में आने वालों के लोगों की गाड़ियां जला करके उनको लगता होगा कि वो अपना राजनीतिक उल्लास सिद्धि कर लेंगे। तो वो समझ लें, न साम्यवादियों ने हिंसा को बंगाल को दबाया में सफलता मिली है, न टीएमसी की हिंसा बंगाल के मिजाज को बदलने में, दबाने में कभी सफल होने वाली है।
जिस सरकार को लोकतंत्र की मर्यादा की परवाह न हो, जिस पार्टी के कार्यकर्ताओं को हर तरह की हिंसा की छूट मिली हुई हो और सरकार के मुलाजिम भी जिस प्रकार का व्यवहार करते हो, तभी मान लीजिए और मेरे शब्द लिख करके रखिए, इनका जाना तय है। बंगाल परिवर्तन करके रहेगा, ये मैं साफ देख रहा हूं। बंगाल की पवित्र धरती अपना ये हाल बहुत दिन तक बर्दाश्त नहीं करेगी। यहां की धरती में, यहां की परंपरा में इतना सामर्थ्य है कि वो मां माटी मानुष के नाम पर सरकार बनाने के बाद यहां के लोगों को चून चून करके रास्ते से हटा कर रही ममता सरकार को ही हटा करके रहेगी।